Equity Market और Commodity Market विभिन्नता बताए Equity Market वो Exchange Market है जिस पर Public Company के शेर खरीदे और बेचे जाते हैं Commodity Market वो Exchange Market है जहां कच्चे माल को खरीदा और बेचा जा सकता है दोनों के बीच के मुख्या अंतर नीचे बताए गए हैं Equity के Holder को एक Share Holder माना जाता है Commodity के Holder को एक Option Holder माना जाता है Equity धारक Partial Company के मालिक होते हैं जबकि Commodity मालिकों को मालिक नहीं माना जाता है Equity शेरों की समाप्ती तिथी नहीं होती है पूर्व निर्धारत तारीक पर Commodity समाप्त हो जाती है Commodity Holderों के विपरीत, Equity Holderों को written के रूप में डीवीडन प्राप्त करने के लिए पात रहें निवेश विशेशग्यों से Equity और Commodity बाजारों के बारे में अधिक जानिए याद रखिए जो अच्छी तरह से पढ़कर निवेश करता है वही स्मार्ट निवेशक कहलाता है इसलिए निवेश करने से पहले www.motilaloswal.com निवेश विशेशग्यों पर जाएं सभी शेक्षी की विडियो के लिए edumo.motilaloswal.com पर जाएं अधिक जानकारी के लिए निचे डिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक पर क्लिक करें